कैसे हो आप सब, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। सो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sequestration and detoxification in insects. Okay, so इसका आ, मैंने है वो क्रिस्प क्लियर नोट्स बनाया है, वो सारे आर्टिकल्स में देखकर एकदम छोटे-छोटे नोट्स है वो बनाए हैं, इम्पोर्टेंट्स लाइन है, ठीक है। और आप सभी को है वो पूरा समझ में आ जाएगा कि क्या है sequestration and detoxification in insect. Okay, जो कि msc zoology के entomology and BSc MSc के एग्रीकल्चर में आता ही है। ओके, तो इन सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं और नोट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, मिल जाएगी शायद, ठीक है। शुरू करते हैं। So insect have been able to adapt to the plant defence substance. Okay, for example by developing an insensitivity to the defense substance, uh, substance or by detoxifying it enzymatically. So क्या होता है, प्लांट है वो टॉक्सिक सब्सटेंस है वो प्रोड्यूस करते हैं फॉर इंसेक्ट, इंसेक्ट से बचने के लिए प्लांट है वो टॉक्सिक सब्सटेंस प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। सो उस, उससे बचने के लिए इंसेक्ट भी कोई कभी-कभी है वो उनको इनसेंसिटिव करने वाली है, वो एंजाइमेटिकली, वो एक्टिव है वो हो जाते हैं, मतलब जो टॉक्सिक सब्सटेंस है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं प्लांट, उनको है वो इनसेंसिटिव कर देते हैं। ओके, उनको इनएक्टिव कर देते हैं। ओके, सो उनको काम करने से है वो रोकते हैं इंसेक्ट, तो वही है detoxification करते हैं। ओके, इन सभी के बारे में आगे हम देखेंगे पूरा डिटेल से। So numerous insect species even store secondary plant compounds in their own tissue and use, use them for their own defence against natural enemy. So इसे ही तो Sequestration बोलते हैं। Sequestration क्या होता है, जब प्लांट uh, के जो सेकेंडरी कंपोनेंट्स होते हैं जो डिफेंस के लिए काम आते हैं, सो इंसेक्ट में कभी-कभी ऐसा भी है वो प्रोसेस होता है कि उनमें है कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं जिससे है वो उनमें है वो स्टोरेज हो जाते हैं आगे काम में आने के लिए, आगे है उनसे डिफेंस करने के लिए उनमें है वो थोड़ा बहुत स्टोरेज भी है उनका हो जाता है प्लांट के सेकेंडरी कंपोनेंट्स के लिए। सो जिससे है वो आगे है वो कंपेयर करके उनमें है वो डिफेंस का मैकेनिज्म भी होता है। ओके, सो उन इस प्रकार के एक्यूमुलेशन को इकट्ठा करने की प्रोसेस को ही Sequestration बोलते हैं हम। Okay, so adaptive mechanism of flea beetle of the genera Phyllotreta and Psylliodes to the glucosinolates and myro glucosinolates myrosinase system used by cruciferous plant to defend themselves. In wounded, uh, tissue, mustard oil glycosidase glucosinolates are enzymatically converted into highly re- reactive isothiocyanates, which have a very negative effect on non-adapted herbivores.
Okay, so non adaptive herbivorous जो होते हैं इंसेक्ट जो अडेप्ट अडेप्ट नहीं होते हैं, जिनमें ये मैकेनिज्म नहीं होती है detoxification की, सो, उसके लिए जो ये ग्लूकोसिनोलेट्स जो प्लांट में होते हैं मस्टर्ड ऑयल में, सो वो एंजाइमेटिकली मेटिकली कन्वर्ट हो जाते हैं आइसोथायोसाइनेट्स में, जो कि बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है, जो जो हर्बीवोरस को उन इंसेक्ट को बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है जो कि अडेप्टेड नहीं होते हैं। ओके, लेकिन जो अडेप्टेड हो जाते हैं सो उनमें वो मैकेनिज्म हो जाती है कि ग्लूकोसिनोलेट्स है उनको कन्वर्ट ही नहीं करने देते हैं। हाँ, ओके, आई आइसोथायोसाइनेट्स में कन्वर्ट ही नहीं करने देते हैं, इस प्रकार की इनसेंसिटिविटी उसमें है वो पाई जाती है इंसेक्ट में। आगे हम देखेंगे। And the beetle of the genus Phyllotreta not only accumulate large amount of these mustard oil glycosides in their body but also developed their own myro, uh, myrosinase, which enable them to active, activate stored mustard oil glycosides for their own purpose. Okay, so अब अब जैसे कि इस इस प्रकार के अडेप्टेड हर्बीवोरस हमारे पास है जो कि इन इनसे है वो इनसेंसिटिविटी रखते हैं, detoxification कर सकते हैं। सो, अब ग्लूकोसाइनोलेट्स है वो आइसो आइसोथायोसाइनेट्स में है वो कन्वर्ट ही नहीं होगा तो अक्यूमुलेट हो जाएगा ना उसी फॉर्म में। सो, उसी फॉर्म में उन इंसेक्ट में अक्यूमुलेट हो जाता है। ओके, sequestration भी अक्यूमुलेशन होने को ही बोलते हैं हम, काइंड ऑफ इस प्रकार के मॉलिक्यूल को। Okay, so in beetles of the genus uh, uh, Philo, uh, Psylloides, which are also specialized on cruciferous plants. So glycosinates, uh, glycosinolates metabolism uh, appears to be much more complex. Okay, so ये एक केमिकल uh, रिएक्शन है हमारे पास, ग्लूकोसाइनोलेट्स एंड मायरोसिनेज है, एंड uh, यहाँ से हमारे पास प्लांट स्पेसिफाइड प्रोटीन है जो कि जैसे कि ये है वो कन्वर्ट होता है आइसोथायोसाइनेट्स में, इस प्रकार का मॉलिक्यूल है आइसोथायोसाइनेट्स जो कि बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है insects में। अगर ये इस फॉर्म में अगर वो चला गया आइसोथायोसाइनेट्स में तो इंसेक्ट है वो ज़िंदा नहीं रहेगा या फिर उससे है वो दूर भाग जाएगा प्लांट से। ओके, सो ये पीछे वाला अलग एक आर्टिकल से था गूगल पे, और ये अलग अब जो पढ़ूँगा ये अलग आर्टिकल से आएगा, ठीक है। सो इसका रेफरेंस मैंने ऊपर दे दिया है। सो है छोटा छोटा ही नोट्स है, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, आप नोट्स भी बना सकते हो अपने। Okay, so plant defend themselves from insect herbivores with a very array of chemical defense.
Yet, uh, insects have evolved several mechanisms for detoxification. Uh, these and even sequestering them for their own use. Gene duplication within the large cytochrome uh, P450 gene family play a diverse role in detoxification, employing fine tuning of substrate specificity. Okay, and uh, transcriptional control and insensitivity to plant-derived P450 inhibitors, and uh, multi multiple mechanism exist for avoiding avoiding activation of uh, glucosinolates and uh, cyanogenic glycosides. So अब इंसेक्ट में जो ये डुप्लीकेशन हो रहा है gene gene duplication within P P four fifty gene so ये है detoxification में हेल्प करता है और जो पी फोर फिफ्टी जो plant P four fifty inhibitor जो प्लांट से है वो सिक्रेट हो रहा है जो कि पी फोर फिफ्टी जिनको इनहिबिट करता है सो उसके प्रति है वो इनसेंसिटिविटी है हो जाता है उसको अवॉइड कर देता है इस इंसेक्ट की इस मैकेनिज्म से उससे है वो अवॉइडेंस है हो जाता है प्लांट की उस मैकेनिज्म को और detoxification में हेल्प होता है। ओके सो ये कुछ है एंड uh, ये है एक अलग इमेज से है अलग आर्टिकल से उसका भी रेफरेंस आगे दे दूँगा मैं। सो ये भी बहुत सा मज़ेदार सा है वो इमेज आपको देखना चाहिए because देखो ये पहले तो क्या कर रहा है ये डिसाइड कर रहा है decide tolerance system allow herbivorous to take take up and resistance plant toxin in intact form. Okay and second क्या हो रहा है transport system including specific transporter enable herbivores to control the quality, quantity and timing of toxin substance. Uh, okay, sequestration. So third main जो step है many, many plant toxic are uh, activated through specific enzyme. These activation can be controlled by the herbivores and uh, uh, boosts the potential of the uh, sequestrated toxin as anti-herbivorous defense. Okay, so anti-herbivorous uh, defense में है क्या काम आता है। तो अब क्या होता है जैसे कि जो थर्ड स्टेप है उसमें क्या होता है, सो कोई जैसे कि PLANT DEFENSE जो आ रहे हैं ग्लूकोसाइनोलेट्स हो गया मान लो, सो वो यहाँ पे है थर्ड स्टेप में एंजाइमेटिकली एक्टिव अगर हो जाता है किसी में, मान लो डिफेंस सिस्टम नहीं है इंसेक्ट में, तो वहाँ पे एंजाइमेटिकली एक्टिवेट अगर वो हो गया है ग्लूकोसाइनोलेट्स और वहाँ पे मान लो आइसोथायोसाइनेट्स बन गया तो तब तो ये टॉक्सिन हो जाएगा इंसेक्ट के लिए, इंसेक्ट है वो या तो मर जाएगा या इससे दूर भाग जाएगा, ठीक है। लेकिन कुछ कुछ हर्बीवोरस में इससे इसके ऊपर है वो डिफेंस मैकेनिज्म होता है, सो वो कंट्रोल कर सकते हैं उस एक्टिवेशन को। This activation can be controlled. Okay, so उन इंसेक्ट में है वो एक्टिवेशन कंट्रोल हो सकता है, उसको एक्टिवेशन को अवॉइड कर दिया जाता है उन इंसेक्ट में, उस प्रकार का मैकेनिज्म होता है। ओके, उन एक एंजाइम को है वो इनएक्टिवेट कर देते हैं जो इनको एक्टिवेट करते हैं, सो जिससे वो प्लांट से है वो उनकी डिफेंस है वो, वो हो जाती है। ओके, एंड नेक्स्ट वाला जो ये वाला इमेज भी है वो बहुत सारा मज़ेदार है, जैसे कि यहाँ पे दिया जा रहा है, जैसे कि ये वाला लोगो आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे जैसे कि प्रोटीएज एंजाइम को बता रहा है ये वाला, इस जैसे कि हम ये मैकेन ये देखेंगे इनका इमेज, इसके अंदर जो इनके अब्डोमिनल के अंदर वो दिखा रहा है क्या क्या मॉलिक्यूल है। तो अगर ये वाला मॉलिक्यूल देखें आप तो ये एंजाइम्स है, प्रोटीएज एंजाइम हो गया, ठीक है। और ये जो गोल वाले ग्रीन कलर में दिख रहे हैं मॉलिक्यूल्स, ये है प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट्स हो गया। तो इनमें ये प्रोटीएज एंजाइम है, ये प्रोटीन को डिग्रेड करता है, इसका मतलब ये, ठीक है। और ये वाला जो लोगो है हमारे पास यहाँ पे आ रहा है, सो ये इनमें कौन कौन से है, जैसे कि पी फोर फिफ्टी हो गया जो हमने पीछे देखा, ठीक ठीक है। तो ये भी हेल्प करता है detoxification में, ठीक है। ये वो एंजाइम है, ओके। एंड एंड ग्लूको ग्लूकोरोनोसाइल ट्रांसफेरेज और बहुत सारे एंजाइम है मान लो ये वाले लोगों में, ओके। सो और ये किसको एक इनएक्टिवेट या रोकेगा, ये इस वाले लोगों को, जो देखो यहाँ पे, ये देखो इस वाले ग्रीन वाले काइंड ऑफ ट्रायंगल को रोक रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये वाले एंजाइम्स इन इन सब चीज़ों को है वो रोक देंगे, जैसे कि आइसोथायोसाइनेट्स है, ठीक है, जो कि टॉक्सिक होता है, प्लांट द्वारा सिक्रेट होता है, नॉट डायरेक्टली वो थ्रू सिक्रेट होता है थ्रू ग्लूकोसिनोलेट्स, ओके। सो ये ग्लूकोसिनोलेट्स को रोक लेगा, ओके। सो इस वाले एंजाइम, सो ये भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग इमेज है, ठीक है, आपको देखना चाहिए। सो इतना ही था वैसे तो वीडियो में, लेकिन अगर रेफरेंस बताऊँ तो, तो ये वाला इमेज हमने देखा था, ये सारे इमेज है वो, जैसे कि ये साइंस डायरेक्ट से लिया गया है एंड ये वाला जो इमेज है वो रिसर्च गेट से लिया गया है, तो मैंने आपको रेफरेंस भी दे दिया है, तो गूगल पे आप भी देख सकते हो। लेकिन मेन मोटिव था आपको आ, समझाना, और नोट्स भी आपके पास है वो अब आ गए हैं, ऑलमोस्ट दो पेज में आपके नोट्स भी बन जाएंगे, ओके। तो इतना ही था इस वाली वीडियो में। अगर वीडियो मज़ेदार लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, कमेंट कर देना। Bye bye.